नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने एक ipo के डिटेल्स के बारे में चर्चा करने के लिए आया हूँ, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों का कमेंट्स था कि सर कोई भी ipo आए और जो बीएसई और एनएसई में लिस्टिंग होंगे तो इस तरीके से ipo के बारे में एक बार डिटेल्स डेटा आपके आप, आप जरूर शेयर करिएगा और उस डेटा के माध्यम से हम लोगों को पता चलेगा कि एक्चुअली इस ipo के ऊपर आ, क्या डिसीजन लेना चाहिए। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा, आप किसी भी ipo के बारे में मैं जितनी जानकारी है जो इंटरनेट से मिला वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आप उसके ऊपर वेरीफाई करिए, उसके बाद आपको लगे कि हाँ उस ipo के ऊपर निवेश करना है तो आपके रिस्क के हिसाब से जरूर करिएगा, क्योंकि मेरे तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं रहेगा। तो चलो देख लेते हैं आज के ipo के डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं बात करूँ कंपनी के डिटेल्स के बारे में, तो कंपनी का वेबसाइट देखेंगे। कंपनी का नाम है ज्योति। तो ज्योति नाम से ही आपको पता चलेगा कंपनी के नाम में कुछ ज्योति देखने को मिला। तो टोटल एक इंजीनियरिंग कंपनी है और एक इंजीनियरिंग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो नेक्स्ट जनरेशन का, नेक्स्ट लेवल का प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। इस कंपनी के जो प्रोडक्ट है आप देख सकते हैं इस तरीके से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साथ ही साथ आप देखेंगे तो यहाँ पे जो रॉकेट लॉन्चर्स जो है, इस तरीके से जो इंजीनियरिंग, जो इंजन्स लगाए जाते हैं, जो मशीनरी लगाए जाते हैं, उसी के ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो कंपनी साथ ही साथ जितने सारे एयरक्राफ्ट होते हैं, जिस जितने सारे फाइटर जेट होते हैं, तो उस तरीके से प्रोडक्ट के ऊपर भी कंपनी के मशीनरी कंपनी बेचते रहते हैं। कंपनी मतलब डाइवर्सिफाइड बिजनेस करने वाला कंपनी नहीं है। कंपनी एक ही प्रोडक्ट के ऊपर अलग-अलग कैटेगरीज प्रोडक्ट के मशीनरीज को बेचते हैं। जैसे कंपनी का लेटेस्ट कस्टमर बेस आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। आप देख सकते हैं मर्सिडीज बेंज, फोर्ड, उसके साथ साथ आप देख सकते हैं जो बॉम्बर्ड्स, वो भी बी एम डब्ल्यू, रॉल्स रॉयस। तो इस तरीके से लग्जरी जो गाड़ी है, गाड़ी कंपनी टाटा है, साथ ही साथ आप देख सकते हैं वॉक्सवैगन है। तो इस तरीके से लग्जरी जो गाड़ियाँ है, भारत बेंज, भारत फोर्ज, तो इस तरीके से यूनिक जो गाड़ी कंपनी है तो उसको कंपनी प्रोडक्ट बेचते हैं। साथ ही साथ सिर्फ गाड़ी कंपनी नहीं है, नासा के लिए भी काम करते हैं, इसरो के लिए भी काम करते हैं और साथ ही साथ जितने सारे स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है उसके ऊपर भी कंपनी प्रोडक्ट सेल करते हैं। चलो मैं डिटेल्स में कंपनी के बारे में चर्चा कर लेता हूँ। अभी देखिए about of jyoti CNC automation limited. तो एक्चुअली कंपनी का नाम है jyoti CNC, जो कंपनी टोटली सीएनसी प्रोजेक्ट बनाते हैं, सीएनसी मशीनरी बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं कंपनी स्टार्ट हुआ था 1991 में और ये डेटा जो मैं आपको दिखा रहा हूँ वो आप चित्तरखा डॉट कॉम इस साइट के ऊपर जाकर देख सकते हैं, सारे डेटा अवेलेबल है वहाँ पे। तो कंपनी एक मैन्युफैक्चरिंग एंड सप्लाइंग कंपनी है, वो भी किसके ऊपर, सीएनसी मशीनरीज के ऊपर। तो सीएनसी मशीनरीज जो है वो हाई कॉस्टली मशीनरी होते हैं, जो जितने हाई लेवल का मतलब प्रोडक्ट है, जितने हाई लेवल का मशीनरी बना जाता है तो उसका मशीन कम jyoti CNC बनाते हैं। तो सर यही कंपनी ने और भी कुछ कंपनीज है, मैं इसका साथ बाकी कंपनीज का कंपटीटर भी दिखाऊंगा। उससे पहले देखिए कंपनी के जो कस्टमर बेस, कस्टमर बेस आप देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। इसरो जैसे, साथ ही साथ आप देख सकते हैं कुछ जो स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है वो भी इसके साथ जुड़े हुए हैं। साथ ही साथ टाटा इसके साथ जुड़े हुए हैं। साथ ही साथ आप देखेंगे तो भारत फोर्ज मैं पहले दिखा चुका हूँ, शक्ति पाम इसका कस्टमर है। साथ ही साथ आप देखेंगे तो श्रीराम जो एरोस्पेस डिफेंस कंपनी मतलब गवर्नमेंट कंपनी है, उसी उसको भी कस्टमर बना के रखे हैं। साथ ही साथ रोलेक्स जो रिंग्स है वो भी इसका कस्टमर है। साथ ही साथ फोर्ड भी इसका कस्टमर है। मैं अभी आपको कस्टमर का लिस्ट आपको दिखा चुका हूँ। अभी देखिए कंपनी जो सीएनसी के जो प्रोडक्ट्स है वो 200 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट्स कंपनी बेच बेच चुके हैं और 44 सीरीज़ में कंपनी प्रोडक्ट को बेचा है। 7200 से भी ज़्यादा फाइनेंशियल ईयर मतलब इस 2023 में कंपनी 7000 से भी ज़्यादा मशीनरी बेच चुके हैं। और इसका वर्ल्ड वाइड कस्टमर बेस भी है, 3000 से भी ज़्यादा इसका कस्टमर है। आप देखेंगे जहाँ पे इंडिया है, यूरोप है, नॉर्थ अमेरिका एंड एशिया के कुछ कंट्रीज है। तो ज्योति जो सीएनसी कंपनी है, इस कंपनी के एक परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिला, कंपनी का कस्टमर बेस अच्छा देखने को मिला। अभी सिर्फ कस्टमर बेस अच्छा होने से कुछ नहीं होगा, कंपनी के बाकी भी डिटेल्स देखना पड़ेगा। जैसे कंपनी के देखिए, कंपनी की जो सेल है, कंपनी जो एस्टेब्लिश हो चुके हैं डीलर के बेसिस में, 29 सेल्स डीलर कंपनी बना चुके हैं और वो भी कहाँ कहाँ पे सेंटर जो बना चुके हैं, रोमानिया, फ्रांस, पोलैंड, साथ ही साथ बेल्जियम, इटली मतलब इटली और यूके, इस तरीके से कुछ कंट्रीज में आपको डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क देखने को मिलेगा। तो एक सीधा सीधा सा मैं एग्जांपल दूँ, कंपनी के कस्टमर बेस बहुत स्ट्रांग है और कंपनी 2573 के आसपास टोटल एम्प्लॉयज़ है। और कंपनी के देखिए 30 जून 2023 के हिसाब से कंपनी टोटल ऑर्डर बुक कर चुके हैं 31,400 मिलियन का। तो अराउंड आप बोल सकते हैं 3143 करोड़ का आसपास टोटल कंपनी को प्रोजेक्ट मिला और including order 2600 million from the electronics manufacturing services. तो इस ये भी इस प्रोजेक्ट भी इसके साथ इंक्लूडिंग है। तो सब कुछ मिलाकर एक अच्छा खासा 3140 करोड़ के ऊपर कंपनी का प्रोजेक्ट मिला, एक अच्छी बात है। तो ये था एक बेसिक इन्फॉर्मेशन। अभी देख लेते हैं कंपनी का बाकी डिटेल्स क्या है। बाकी डिटेल्स के बारे में बात तो आप देख सकते हैं कंपनी का वर्ल्ड वाइड बेसिस में कहाँ कहाँ से कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, वो देखना बहुत इंपॉर्टेंस है। जैसे इंडिया में सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, तो कंपनी की जो फाइनल ईयर्स 2023 में कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हुआ है 83, 83 के आसपास। यहाँ पे टोटली जो फिगर है वो परसेंटेज वाइज आप देख लीजिए तो 83% के आसपास टोटल रेवेन्यू इंडिया से आ रहा है। एसी एशिया के बाकी कंट्रीज में एक्सक्लूडिंग मतलब इंडिया को छोड़कर 1.3%, यूरोप में कंपनी का अच्छा खासा बिजनेस चल रहा है 14%, जो पहले चार साढ़े चार पाँच परसेंट के आसपास हुआ करता था, ग्रोथ हुआ है। और नॉर्थ अमेरिका में 0.07% और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में कंपनी के ऊपर कुछ बिजनेस नहीं आ रहा है, पहले थोड़ा छोटा मोटा बिजनेस आ रहा था। तो देखा जाए तो कंपनी इंडिया के ऊपर ज़्यादा से डिपेंडेंट है, तो एक अच्छी बात भी है क्योंकि डिफेंस सेक्टर को गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा पुश कर रहे हैं, तो उसका ग्रोथ डायरेक्टली कंपनी को मिल सकता है।
अभी देखिए कौन सा कौन सा सेक्टर से कंपनी को रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। सबसे देखिए एरोस्पेस एंड डिफेंस सेक्टर में कंपनी का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आ रहा है, जो पहले सबसे कम आया करता था 2022 में, आज वो सबसे ज़्यादा देखने को मिला 37 परसेंट। उसके बाद ऑटो एंड ऑटो कंपोनेंट्स जैसे मर्सिडीज बेंज हो गया, टाटा हो गया, साथ ही साथ जो फोर्ड्स हो गया, तो भारत बेंच हो गया, इस तरीके से जो गाड़ी कंपनी को वो मशीनरी सेल करते हैं, तो उसमें आप देखेंगे तो पहले ज़्यादा था 39 परसेंट, आज वो घट के हो चुके हैं 34 परसेंट के आसपास। जनरल इंजीनियर के ऊपर 18 परसेंट जो ज़्यादा था अभी कम हो चुके हैं। साथ ही साथ डाइस एंड जो मोल्ड्स है उसके ऊपर 4 परसेंट और बाकी देखिए आदास के ऊपर 5 परसेंट। तो कुल मिलाकर जो सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुआ एरोस्पेस एंड डिफेंस सेक्टर के ऊपर, इसके ऊपर इसरो बहुत तेज़ी से काम कर रहा है और इंडियन गवर्नमेंट भी बहुत तेज़ी से काम कर रहा है। अभी देखिए कंपनी के सारे पॉइंट्स तो पॉजिटिव में आपको दिखा चुका हूँ, अभी कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स दिखाऊंगा। तो वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे डेटा कलेक्ट करके करने के बाद आपके सामने मैं वीडियो लेके आता हूँ। देखिए कंपनी के जो टोटल एसेट के बारे में बात करूँ तो एसेट में जिस तरीके से ग्रोथ हुआ वो थोड़ा-थोड़ा करके ग्रोथ हुआ, 1300 से 1200 बना, 1500 बना, आज 1700 करोड़ के आसपास बना। रेवेन्यूज़ में मुझ, मुझे कुछ उतना ज़्यादा ग्रोथ नहीं देखने को मिला, क्योंकि आप देखेंगे तो रेवेन्यूज़ ऑब्वियसली धीरे-धीरे करके ग्रोथ तो हुआ, मगर उतना हाई लेवल का ग्रोथ देखने को नहीं मिला। तो फिर भी मैं कहूँगा कंपनी का लास्ट कुछ थ्री इयर्स में अच्छा खासा रेवेन्यूज़ का ग्रोथ हुए। अभी कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस जो कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी था, इस बार फर्स्ट टाइम कंपनी प्रॉफिट किया और वो भी 15 करोड़ के आसपास। तो कंपनी सितंबर मंथ तक जो प्रॉफिट दिखा रहा है 3.35 करोड़, इसको छोड़ दीजिए, इस डेटा को छोड़ दीजिए। यहाँ तक देखिए कंपनी जिस तरीके से सेल्स किए थे, रेवेन्यू जिस तरीके से जनरेट किया था, उस तरीके से कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा अच्छा नहीं दिखा। उसके पीछे रीज़न भी है। वो रीज़न क्या है? कंपनी का कर्जा। कंपनी का बहुत ज़्यादा कर्जा है और कंपनी इस ipo इसीलिए लेके आ रहा है क्योंकि बिजनेस को ग्रोथ कराने के लिए और इसका जो कर्जा है उसको कम करने के लिए। तो चलो अभी देख लेते हैं कंपनी के ऊपर वीकनेस पॉइंट कहाँ पे है। देखिए सब कुछ हम लोग देख देख लिए। अभी देखिए कंपनी का वीकनेस पॉइंट कहाँ पे है वो भी देखना जरूरी है, क्योंकि कंपनी के सारे पॉजिटिव पॉइंट नहीं होता है, कभी-कभी वीकनेस भी देखने को मिलता है। जैसे क्रेडिट रिस्क, क्रेडिट रिस्क का मतलब है कंपनी ने बहुत ज़्यादा कर्जा लेकर रखा, तो कर्जा जितना ज़्यादा होगा कंपनी के ऊपर प्रेशर रहेगा, क्योंकि लास्ट ट्वेंटी ट्वेंटी टू में और 2021 में ये दोनों साल में कंपनी लॉस किया, तो फर्स्ट टाइम 2023 में प्रॉफिट देखने को मिला है, तो इसका मतलब एक प्रेशराइज तो है। साथ ही साथ लिक्विडिटी रिस्क, लिक्विडिटी रिस्क मतलब क्या है, कंपनी की कस, जो कस्टमर को प्रोडक्ट बेच रहे हैं वहाँ पे जल्द से जल्द पैसा नहीं मिलता है, तो यहाँ पे एक लिक्विडिटी रिस्क तो जरूर रहेगा, मतलब पैसा फटाफट नहीं आए, कैश खाई कैश जो है वो साइकिल्स वाइज नहीं आए पास में, तो एक लिक्विडिटी रिस्क तो रहेगा। साथ ही साथ फॉरेन एक्सचेंज, तो फॉरेन एक्सचेंज के माध्यम से मतलब मान के चलिए कंपनी जो प्रोडक्ट को सेल कर रहा है, देखिए द रिस्क ऑफ जो फिक्शनल फेयर वैल्यू, तो जो वैल्यूज़ है मतलब कंपनी जो एक्सचेंज के माध्यम से जो काम कर रहा है तो उसका जो आ, मतलब परचेजिंग जो करेंसी जो माध्यम से जो परचेजिंग किया जाता है तो उसके फॉरेन एक्सचेंज के माध्यम से ट्रांसफ़र करना पड़ता है, तो एक नेगेटिव पॉइंट है। साथ ही साथ इंटरेस्ट कंपनी को बहुत ज़्यादा बोरिंग्स होने के कारण एक इंटरेस्ट भी कंपनी को लेना पड़ रहा है, मतलब देना पड़ रहा है। और कमोडिटी जो प्राइस है, इसका कमोडिटी प्राइस के बारे में बात करूँ तो कंपनी एक कमोडिटी प्राइस होने के बाद बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा, क्योंकि मेटल का प्राइस अगर बढ़ जाए तो कंपनी के ऊपर मार्जिन घट जाएगा और मतलब प्रॉफिट मार्जिन घट जाएगा। तो एक कमोडिटी प्रोडक्ट है तो इसके लिए प्राइसिंग चेंजिंग रहेगा, तो एक कंपनी के लिए रिस्क पॉइंट बन सकता है। अभी कंपनी इसके ऊपर जो इसका आ, देखा जाए तो कंपटीटर है उसके बारे में चर्चा करूँ तो देखिए बहुत सारे कंपटीटर देखने को मिलेगा, जैसे लक्ष्मी मशीन वर्ल्ड लिमिटेड, साथ ही साथ ई एल जी आई जो इक्विपमेंट्स लिमिटेड है, त्रिवेणी जो कंपनी है, साथ ही साथ टी डी पावर है, साथ ही साथ एम एस सी पावर है, सी एन सी मशीन बनाने वाला कंपनी। तो बहुत सारे कंपनीज है, इसका फेस वैल्यू आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो कंपनी का ज्योति सी एन सी कंपनी का आपकी पी रेशियो अभी तक अवेलेबल नहीं है, बाकी कंपनीज का पी रेशियो यहाँ पे अवेलेबल है। और देखिए अर्निंग पर शेयर में कंपनी का अर्निंग पर शेयर सबसे कम है, सबसे कम है। ये कंपनी के लिए मुझे बहुत वीकनेस पॉइंट देखने को मिला और मुझे देखिए इतने सारे पॉइंट्स अच्छा देखने के बाद भी यहाँ पे सबसे ज़्यादा वीकनेस पॉइंट देखने को मिला। अभी चलो इस पॉइंट से ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंस है कंपनी के डेट कब आएगा और ipo का डिटेल्स क्या है, चलो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले देखेंगे तो ipo का जो डिटेल्स है वो करीबन करीबन नौ तारीख से ग्यारह तारीख के अंदर आपको ipo ओपन होगा नौ तारीख में और ग्यारह तारीख क्लोजिंग होगा। इस डेट के अंदर ipo खरीदारी करना होगा। फेस वैल्यू दो के हिसाब से कंपनी का प्राइस स्प्लिट करके सामने लेके आए। कंपनी तीन सौ पंद्रह रुपीज़ से तीन सौ इकतीस रुपीज़ तक आपको ऑफर किया जा रहा है। फोर्टी फाइव शेयर्स है और टोटल जो इशू साइज रहेगा वो करीबन एक हज़ार करोड़ का आसपास टोटल ipo साइज रहेगा। तो एक हज़ार का पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, मतलब यहाँ पे कोई भी ऑफर फर्स्ट सेल नहीं है। तो एक प्लस पॉइंट है क्योंकि पूरा का पूरा पैसा कंपनी के बिजनेस के ऊपर इन्वेस्ट किया जाएगा, कोई भी प्रमोटर के जेब में नहीं जाएगा। तो एम्प्लॉय के ऊपर फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट दिया गया है। और ipo देखिए N S C B S C दोनों में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखिए ipo का जो डेट है मैं मेंशन करूँ, नौ तारीख को ओपनिंग होगा, ग्यारह तारीख को क्लोजिंग होगा और बेसिक अलॉटमेंट आपको देखने को मिलेगा बारह तारीख को आपको पता चल जाएगा कि आपको ipo मिला कि नहीं मिला। और यहाँ पे इंस्टीट्यूशन जो रेफरेंस है वो पंद्रह के आसपास देखने को मिलेगा, मतलब सॉरी जो फंड आपको रिफंड किया जाएगा, इन जो फंड आपको रिफंड रिफंड किया जाएगा वो पंद्रह तारीख होगा। और अगर आपको ipo मिला तो आपके डीमेट अकाउंट में क्रेडिट किया जाएगा पंद्रह तारीख को। लिस्टिंग डेट देखने को मिलेगा कितना, सोलह तारीख को। अभी देखिए cut off time, cut off time for UPI जो मैंडेटरी है, मतलब आपको पाँच तारीख को कट ऑफ टाइम देखने को मिल जाएगा। तो ये था ipo को एक डिटेल्स डेटा। तो एक लॉट खरीदारी करने के लिए आपको चौदह हज़ार रुपीज़ निवेश करना होगा, फोर्टी फाइव शेयर्स एक लॉट में खरीदारी करना होगा एटलीस्ट। तो अभी मार्केट इस कंपनी के ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में बता, बता दूं, जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम 150 के ऊपर देखने को मिला है। तो ग्रे मार्केट प्रीमियम मुझे लगता है जब नज़दीक आएगा तो अच्छा खासा देखने को मिलेगा। तो आपको गूगल में सर्च करना है इस कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम। अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम अच्छा खासा देखने को मिले तो सोचना एक अच्छा खासा हाई लेवल का लिस्टिंग देखने को मिल सकता है। तो कंपनी एवरेज के बारे में बात करूँ, उतना ज़्यादा भी अच्छा नहीं है, उतना ख़राब भी नहीं है, एक बीच के सिचुएशन में देखने को मिले। तो एक हाई रिस्की सिचुएशन है। अभी मार्केट तो वॉलेटिलिटी है, तो अभी देखा जाएगा ipo किस तरीके से लॉन्च होते हैं। और इस ipo के ऊपर मेरे तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं रहेगा। प्लीज़ ipo को खरीदारी करने से पहले एक बार जरूर रिसर्च करना, उसके बाद ipo को खरीदारी करना। तो ये था मेरे आज के दिन का अपडेट। तो वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।